राजस्थान के सियासी संकट पर इस वक्त सभी की नजरें टिकी हुई हैं, क्योंकि इस साल विधानसभा चुनाव होने को जा रहे हैं राजस्थान में। नवंबर के महीने में ये चुनाव हो सकते हैं और नवंबर के महीने में चुनाव होने से पहले ही यहाँ पर सियासी अटकलें तेज हो चुकी हैं, क्योंकि यहाँ पर दावा यही किया जा रहा है कि पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट से जो वादा किया गया था आलाकमान की तरफ से, कहीं ना कहीं उस वादे को पूरा किया जा सकता है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun khadge का झुकाव और सचिन पायलट के समर्थन में देखा जा सकता है। फिलहाल यहां पर कांग्रेस के नेताओं की तरफ से ये अहम दावे किए गए हैं, या फिर नाराज सचिन पायलट अपनी खुद की पार्टी का गठन कर सकते हैं यदि उन्हें यहां पर कांग्रेस में कोई बड़ा पद नहीं मिलता है। फिलहाल पायलट समर्थकों की तरफ से ये मांग उठी है कि आठ महीनों तक उन्हें सीएम बना दिया जाए और दूसरी ही तरफ या तो उन्हें महासचिव बनाया जाए या फिर प्रदेश अध्यक्ष। जितना भी समय बाकी रह गया है उस कम समय में यहां पर कांग्रेस पार्टी अपनी मजबूत दावेदारी पेश कर सकती है यदि सचिन पायलट को आगे कर दिया जाए। ऐसे में सचिन पायलट लगातार न सिर्फ मोदी सरकार पर निशाना साध रहे हैं बल्कि खुद की पार्टी के खिलाफ वह मोर्चा खोलते हुए भी नजर आए हैं, क्योंकि अनुशासनहीनता के मामले पर वह यही कहते हुए नजर आए हैं, अध्यक्ष से लेकर यहां पर केसी वेणुगोपाल से, साथ ही साथ नए प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा से भी। ऐसे में देखा जाए एक बार फिर से यहां पर कहीं ना कहीं सुखजिंदर सिंह रंधावा से यहां पर अपनी मांग वह रख सकते हैं। इसके बारे में हम राय लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी दीपक से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आपको जानकारी दे दें कि इस वक्त कांग्रेस पार्टी के महाअधिवेशन को लेकर तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। चौबीस से छब्बीस फरवरी तक ये बैठक होगी और इस बैठक में जरूर कोई फैसला सुनाया जा सकता है सचिन पायलट पर। ऐसे में देखा जाए तो इस बैठक से पहले, सीडब्ल्यूसी के इलेक्शन से पहले यहां पर AICC के मेंबर्स का ऐलान कर दिया गया है और यहां पर पचास मेंबर्स रखे गए हैं। राजस्थान से यहां पर गहलोत सरकार के मंत्रियों को भी लिया गया है, लेकिन shanty dhariwal और Mahesh joshi के साथ साथ dharmendra rathode का नाम यहां पर शामिल नहीं है। लेकिन यहां पर सचिन पायलट के कुछ विधायकों को जगह मिल चुकी है, उन तकरीबन तीन से चार नेताओं को यहां पर जगह दे दी गई है। अब देखा जाए यहां पर सचिन पायलट के बाकी विधायकों को यहां पर कोई जिम्मेदारी मिलती हुई नजर नहीं आ रही है, लेकिन अनुशासनहीनता मामले पर यहां पर धीरे धीरे फैसला सुनाया जा रहा है। क्या सुखजिंदर सिंह रंधावा जो चाहते हैं कि उप मुख्यमंत्री बने सचिन पायलट, क्या मुख्यमंत्री पद की दावेदारी के लिए सचिन पायलट का रुख यहां पर प्रभारी की तरफ देखने को मिल सकता है?
देखिए, जिस तरीके से यहाँ पर अगर हम बात रखें उप मुख्यमंत्री पद की, तो उसमें बेहतरीन एक कहीं ना कहीं उनके लिए एक मौका बन सकता है, क्योंकि जैसा कि यहाँ पर दो हज़ार बाईस में एक मौका बना था कि गहलोत को अध्यक्ष बना दिया जाए और मुख्यमंत्री बन जाए पायलट। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यह थी कि पायलट ने दो हज़ार बीस में बगावत करी। आज हम, हम इस रिपोर्ट के जरिए एक सवाल करना चाहते हैं पायलट से भी कि उन्होंने बगावत क्यों करी। अगर उन्होंने करी तो क्या उन्हें मिल गया? हमें तो नहीं लग रहा उन्हें मिल गया, क्योंकि उन्होंने बगावत इसलिए करी थी कि वो मुख्यमंत्री बनना चाहते थे।
इसीलिए उन्होंने डिप्टी सीएम पद से और प्रदेश अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था। लेकिन उन्होंने इस्तीफा यहाँ से दे दिया, कांग्रेस पार्टी ने इतने साल इंतजार कराया और अब चुनावी साल में भी कोई ऐलान नहीं हो रहा है। तो पायलट की बगावत बेकार गई, बेकार गई पूरी तरीके से, क्योंकि सिर्फ उनको एक बगा, बगावती नेता और गद्दार का टैग मिला, उसके अलावा उन्हें मुख्यमंत्री का टैग नहीं मिला। तो पायलट का सारा किया धरा कहीं ना कहीं धरा का धरा रहेगा। दूसरी बात यह आती है कि अगर वो उप मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो इन फ्यूचर चांस दोबारा बनेगा, क्योंकि उप मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए कहीं ना कहीं उनको मौका मिलेगा कि अगर अशोक गहलोत को लोकसभा चुनाव में ज़्यादा व्यस्त करके राहुल गांधी के साथ एक्टिव कर दिया जाता है और उनको आगे सांसद के तौर पर दिखाया जाए या फिर कांग्रेस पार्टी कैबिनेट में जगह दिलाने के लिए उनको कोशिश करें, तो वहां से गहलोत को आगे बढ़ाया जा सकता है। और गहलोत का जिस चाणक्य नीति के साथ वो आगे बढ़ते हैं, जिस जादूगरी के आगे साथ बढ़ते हैं, अलग अलग राज्यों में उनकी चाणक्य नीति का काम लिया जा सकता है। गुजरात में उन्होंने ज़्यादा मेहनत नहीं करी, सबको पता है कि वो क्या कर सकते थे और उन्होंने कितना किया, और वहाँ पर नतीजे भी मोदी जी के पक्ष में थे इस वजह से।
दीपक, जैसा कि यहाँ पर सुखजिंदर सिंह रंधावा कहते हैं कि उप मुख्यमंत्री पद में आखिरकार बुराई ही क्या है, तो क्या उप मुख्यमंत्री का पद ही वह पायलट को देना चाहेंगे?
जी
दूसरी ही तरफ मुख्यमंत्री पद की भी वह तारीफ करते हैं, तो क्या वह मुख्यमंत्री का पद उन्हें सौंपने के लिए कोई मेहनत करेंगे? क्योंकि आचार्य प्रमोद कृष्णम का यही कहना है कि फैसला लेना है सरकार को तो राजस्थान के सियासी संकट पर ले, फैसला लेना है तो बाकी के अन्य मुद्दों पर ले।
जी
ये फिलहाल जो अनुशासनहीनता का मामला चल रहा है उसमें यहाँ पर एक व्यक्ति एक पद को लेकर जो मुहिम यहाँ पर छेड़ी गई, सुखजिंदर सिंह रंधावा ने Mahesh joshi के इस्तीफे पर भी अपनी बात रखी कि 25 सितंबर के घटनाक्रम को ध्यान में रखते हुए बात रखी गई है, तो क्या वाकई में अब रंधावा यहाँ पर पायलट के समर्थन में दिखाई देंगे?
देखिए, पायलट के समर्थन में शुरुआत से जैसा कि यहाँ पर अब बात रख रहे थे कि अगर उप मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो हो सकता है कि ढाई साल की राजनीति या एक साल बाद यहाँ पर उन्हें दोबारा मुख्यमंत्री बना दिया जाए, यानी कि उप मुख्यमंत्री पद से हटाकर गहलोत का इस्तीफा कराकर पायलट को बैठा दिया जाए। सबसे बड़ी बात है कि कांग्रेस चाहता है कि एकजुटता के साथ चुनाव लड़ें। गहलोत आखिरी बार चुनाव लड़ भी लेंगे और कांग्रेस अगर जीत भी जाती है तो वो मुख्यमंत्री चौथी बार बन जाएंगे। उन्हें चौथी बार मुख्यमंत्री बनना है, सबको पता है कार्यकाल पूरा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा और अगली बार सीएम चेहरा बदला जाएगा। तो पायलट के लिए वहां से अपॉर्चुनिटी के रास्ते खुल जाएंगे, क्योंकि सीएम के बाद ही डिप्टी सीएम का आता है और अगर सीएम हट जाएगा तो डिप्टी सीएम ही सीएम कहलाएगा। तो एक तरीके से पायलट को कहीं ना कहीं डिप्टी सीएम पद से सीएम पद तक का सफर तय करना होगा। अगर सीधा सीधा लंबी छलांग लगाने की सोच रहे हैं तो शायद उसमें कामयाब नहीं हो पाएंगे। इसलिए रंधावा भी चाहते हैं कि हमें गहलोत की भी जरूरत है और गहलोत के पास पायलट से ज़्यादा ही विधायक हैं, क्योंकि अगर पायलट के समर्थन में उन्नीस विधायकों ने बगावत करी थी तो गहलोत के समर्थन में विधायक इक्यानवे विधायकों ने इस्तीफा दिया था। तो संख्या बल में और जन समर्थन में और समाज के मामले में, क्योंकि ब्राह्मण मीणा समाज का यह समाज है जो अभी भी गहलोत को अंदरूनी तौर पर मदद करता है, तो वो सारा समाज भी यहाँ पर पायलट के खिलाफ हो जाएगा। तो वहां पर कांग्रेस आला कमान पायलट को डिप्टी सीएम और गहलोत को सीएम बनाकर सही फैसला ले रहे हैं, क्योंकि उम्र और तजुर्बा भी देखा जाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया दीपक। जैसा कि यहाँ पर दीपक ने जवाब दिया, अब देखना यही दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में आखिरकार नजारा क्या कुछ देखने को मिलेगा। क्या वाकई में सचिन पायलट एक बार फिर से रुख करना चाहेंगे नए प्रभारी की तरफ, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा, क्योंकि अनुशासनहीनता के मामले में वह लगातार मांग उठाते हुए नजर आ रहे। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहाँ पर अब shanty dhariwal, Mahesh joshi और अजय राठौड़ को लेकर जो खबरें सामने आ रही हैं, तो mallikarjun khadge और नए प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा क्या कुछ अहम फैसला लेते हैं सचिन पायलट की इस मांग पर, ये वक्त के साथ साथ ही जानेंगे। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, आखिरकार राजस्थान में मुख्यमंत्री के पद पर सचिन पायलट होने चाहिए या फिर अशोक गहलोत, ये आप बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Next9news.